Hello everyone, I am Ankit Kumar and I welcome you all to Education Circuit. और देखिए AFCAT 1 2021 एग्जामिनेशन जिन लोगों ने क्लियर कर लिया है, जिनके कट ऑफ से ज़्यादा मार्क्स हैं, जिनके 165 से ज़्यादा मार्क्स हैं, उन लोगों के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है कि आपके सेंटर और डेट सिलेक्शन का लिंक आ चुका है। आपको ये ऑप्शंस आपके अकाउंट में शो होने लग गए हैं, तो आप जिस भी सेंटर पर जाना चाह रहे हैं और जो भी डेट चूज करना चाह रहे हैं वो फटाफट चूज कर लीजिए, अदरवाइज बहुत ही जल्दी काफ़ी सारे बैचेस फुल हो जाएंगे और उनके फिर ऑप्शंस आपको शो करना बंद हो जाएंगे। Okay, then you will have only a few limited options, right, then you will have to choose only them. Okay, तो आप जो अपने मनपसंद का सेंटर और मनपसंद की डेट जो लेना चाह रहे हैं, कुछ लोगों के एग्जामिनेशंस क्लैश होते हैं, तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए उनके लिए डेट सेलेक्ट करना बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाती है। सो प्लीज़ आप अपनी डेट सेलेक्ट जरूर कर लीजिए। और ये ऑप्शन जो आपको दिया जाएगा वो 13 मार्च से 16 मार्च के बीच में ही दिया जाएगा, ओनली फॉर 4 डेज। जैसा कि मैं आपको पिछली कई वीडियोस में ये बात लगातार बताते हुए आ रहा हूँ कि डेट सिलेक्शन और सेंटर सिलेक्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है और ये बहुत ही कम टाइम ड्यूरेशन के लिए दिया जाता है। और यदि आप इसको सिलेक्ट नहीं कर पाते हैं तो सेंटर और डेट दोनों एयरफोर्स के द्वारा रैंडमली सेलेक्ट कर दिए जाएंगे। ओके, सो आप प्लीज़ अपना सेंटर और डेट जल्दी फटाफट सेलेक्ट कर लीजिए। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। आपको करना क्या है कि एयरफोर्स की वेबसाइट पर जाना है, कैंडिडेट लॉगिन पर क्लिक करके AFCAT 1 2021 साइकिल पर क्लिक करके अपना अकाउंट जैसे ही आप लॉगिन करेंगे तो साइड में नीचे की तरफ आपको एक AFSB centre choose करने का ऑप्शन मिलेगा। ओवरऑल इंडिया में एयरफोर्स के 4 सिलेक्शन सेंटर्स हैं, AFSB Dehradun, Mysore, Gandhinagar and Varanasi. ये 4 सेंटर्स हैं और हर सेंटर पर आपको 10 से 12, 10 से 12 डेट्स मिलेंगी। उन 10-12 डेट्स में से आप कोई सी भी डेट चूज कर सकते हैं। ओके, सबसे पहले आप अपना सेंटर डिसाइड करिए कि आप जाना कहाँ चाह रहे हैं और जिस सेंटर पर आप जाना चाह रहे हैं उस सेंटर्स की जितनी भी डेट्स आपको वहाँ पर शो कर रही हैं उनमें से फिर आप उनमें से अपनी सुटेबिलिटी के हिसाब से एक डेट चूज कर लीजिए। ओके, और देखिए वहां पर ये डेट्स किस तरीके से शो होंगी, आपको सेंटर का नाम और डेट शो हो रही होगी और वहां पर एक बैच की जो कंप्लीट स्ट्रेंथ है कि कितने बच्चे इस बैच को सेलेक्ट कर सकते हैं वो दिखाई जा रही होगी और कितनी सीट्स रिमेनिंग बची हैं वो वहां पर शो हो रहा होगा। फॉर एग्जांपल यदि किसी बैच की स्ट्रेंथ 300 कैंडिडेट्स है तो वो बैच की स्ट्रेंथ भी शो करेगा और फॉर एग्जांपल 50 लोगों ने वो बैच सेलेक्ट कर लिया है तो वहां पर रिमेनिंग सीट के ऑप्शन में 250 दिखाएगा। ओके, तो इससे आपको ये पता चल जाएगा कि इस बैच में कितनी सीट्स बची हुई हैं। तो आप प्लीज़ जल्दी से ये काम कर लीजिए। और देखिए मैंने अभी रिसेंटली एक वीडियो बनाई थी कि which AFSB is the best, right. तो उसमें मैंने ये बोला था कि गांधीनगर जो AFSB centre है गुजरात में, उसमें अर्लियर 70 टू 75 कैंडिडेट्स की रिपोर्टिंग होती थी, लेकिन अब वहां पर चीज़ें अपडेट हो गई हैं। ओके, तो गांधीनगर में भी अब जो रिपोर्टिंग होती है वो भी 250 से 300 के बीच में होती है, लेकिन Screening परसेंटेज जो है वो स्टिल हाईएस्ट है इन गांधीनगर।
आप बाकी के तीन सेंटर्स को यदि देखेंगे, देहरादून, वाराणसी या मैसूर, वहाँ पर जो number of screened in candidates होते हैं वो 30 से 42 या 45 के बीच में वेरी करते हैं, जबकि गांधीनगर में जो Screening होती है वो 50 और 60 के अराउंड होती है। Okay, so in Gandhinagar screening percentage is still highest. देखिए वैसे तो जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो सभी के लिए सेम है। ओके, यदि आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी है so you can choose any centre, right. लेकिन यदि आप फ्रेशर हैं, Screening से आपको थोड़ा फियर है, तो मेरा पर्सनल एडवाइस यही है कि you should go to Gandhinagar. Okay, otherwise if you are confident, if you are well prepared, then you can choose any center because SSB selection process is same for all centers and for all services. तो आप इस तरीके से अपनी डेट चूज कर लीजिए। और देखिए secret of getting screened in और लेटेस्ट जीडी टॉपिक्स जो कि SSB में पूछे जा रहे हैं, इन पर हम ऑलरेडी वीडियोस बना चुके हैं। ये वीडियोस आप जरूर देखिए। और आपके OIR में जितने भी टाइप के क्वेश्चंस होते हैं, हम इन सब की एक सीरीज कवर करेंगे जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट होगी। आपको यूट्यूब पर इसी चैनल पर आपको मिलती रहेगी वो, there will not be any charge for it. तो आप इन सीरीज को जरूर ज्वाइन करिए और इन वीडियोस को अटेंड करके जाइए। These all videos are going to play vital role in your selection and to make your selection easy. Okay, कुछ भी आपको किसी को पे करने की जरूरत नहीं है। ओके, सो आप फटाफट अपने सिलेक्शन सेंटर्स और उनकी डेट चूज कर लीजिए। And if you have any query related to SSB and written examination, so you are most welcome, you can write down in the comment box. और आप मुझसे टेलीग्राम पर भी कनेक्ट हो सकते हैं, टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। Okay, so all the very best for your AFSB and next AFCAT examination, and that's all for today. Bye bye.